और आज का जो ब्लॉग है वो शुरू हो रहा है दोपहर से। तो दोपहर में यहाँ पे दो बज रहे हैं और इतने सारे ये कपड़े जो थे ये मैंने हाथ से धो के यहाँ टांगे हुए हैं कि थोड़ा सा पानी छन जाए, उसके बाद फिर इसको फैला देंगे। अगर ऐसे फैला दो तो फिर नीचे पानी टपकता है बहुत ज़्यादा, तो इसीलिए।
Friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घर में खुशहाल होंगे। मैं हूँ आकांक्षा और आपको जो है मेरी आंखें सूजी लग रही होंगी क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा मतलब कोल्ड हो रखा है, बहुत तेज़ वाला। इस वजह से आवाज़ में भी चेंज है और आंखें सूजी हैं क्योंकि आंखों से बार बार पानी आ रहा है बहुत ही ज़्यादा। और फीवर भी हो गया था पहले, जो है अंश को हो रखा था और अंश से मुझे ट्रांसफ़र हो गया है, तो अब हम दोनों को ही कोल्ड हो रहा है। उसे भी हो रहा है, मुझे भी हो रहा है और बुखार भी आ गया है दोनों को। तो इसीलिए आज थोड़ा सा नहाने में देर हो गई, थोड़े से कपड़े धोने थे, वो भी मैंने हाथ से धोए, तो हाथ से धोने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है और मोटे मोटे कपड़े थे। मशीन में भी टाइम लगता है, बस मशीन में थोड़ा ये रहता है कि हाथ से रगड़ना नहीं पड़ता है और जब हाथ से धुलो तो रगड़ना भी पड़ता है। तो मशीन नहीं लगाई, मैंने कहा कि चलो थोड़ा सा टाइम बच जाएगा। हाथ से धोए हैं तो एक घंटे में हो गया है, अगर मशीन लगाती तो करीब वही उतने ही कपड़े धोने में लगभग दो घंटे टाइम चला जाता, क्योंकि पानी धीरे धीरे आता है और मशीन भी अपना टाइम लेती है। <clears throat> तो बाल धो के नहाई थी अभी, शाम को मंदिर जाना है और इस वजह से जो है नीचे धूप बिल्कुल भी नहीं आती, पूरे बाल गीले थे। मैंने कहा थोड़ा सा धूप लग जाए, धूप लग जाएगी तो जल्दी सूख जाएंगे, वरना फिर वो अंदर अंदर पानी सारा सूख जाता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इसमें सर में दर्द होने लगता है, सबको ही होता होगा। और बस थोड़ी देर है यहाँ पे, फिर जो है चलेंगे नीचे। और मुझे ना ऐसे तेज़ धूप जो ऐसे सीधी होती है ना, ये मुझे फेस पे बर्दाश्त नहीं होती है, बिल्कुल भी नहीं। मतलब ऐसा लगता है ना कि बहुत तेज़ जलन होने लगती है। वो सर्दियों की धूप भी, मतलब वैसे धूप अच्छी लगती है लेकिन सीधे मुंह पे पड़ती है ना, वो चीज़ मुझे नहीं बर्दाश्त होती, तो वो बिल्कुल चुभता है मुझे। और वैसे भी मेरी स्किन बहुत सेंसिटिव है। तो बाल तो लगभग सूख गए हैं और कंघी भी कर ली है मैंने। आपको थोड़ा सा अंधेरा सही लग रहा होगा क्योंकि उधर को मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा है बिल्कुल भी। जुकाम होता है ना तो गला बहुत ज़्यादा सूखने लगता है, बिल्कुल ड्राई ड्राई सा हो जाता है, खांसी भी आती रहती है। तो ये कल से मैंने विक्स ली हुई है और ये थोड़ा मुंह में डाल के रखो ना तो थोड़ा सा मतलब मुंह में थोड़ा सा पानी पानी सा आता रहता है ना, तो थोड़ा सा मतलब गला कम सूखता है। और यहाँ पे छत की जो हालत है बहुत ख़राब हो रखी है। यहाँ पे प्लांट्स वगैरह वो आ रखे थे ना, तो छत बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है। मैं आपको अभी दिखा रही हूँ क्या हालत हो रखी है। मतलब यहाँ पे प्लांट्स लगा रखे थे ना, सब्जी वगैरह और सारी चीज़ें, उसके बाद बहुत गंदी हो गई है छत। ये देखो क्या हाल हो रखा, बहुत ही ज़्यादा। इधर थोड़ा सा साफ है, बाकी बहुत गंदी है। और नीचे ब्लॉग अपडेट जल्दी अपलोड हो नहीं पाता है, तो यहाँ आने के बाद मतलब मैंने लगाया तो सुबह से है वीडियो अपलोड पे, लेकिन हो नहीं पा रहा था नीचे। ऊपर आई हूँ तो थोड़ा सा नेटवर्क अच्छा मिला है, तो अभी जस्ट तुरंत ही अभी अपलोड हुआ है। और बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो अपलोड करने में, मतलब अगर शूटिंग और एडिटिंग कर लो ना तो अपलोड करने के लिए बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ता है, होता नहीं है जल्दी। और इतना टाइम नहीं होता है कि छत पे आके बैठो, क्योंकि बहुत सारे काम होते हैं और इसमें थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है तो इतना ज़्यादा मन भी नहीं करता है। धूप भी लग गई, अच्छा लग रहा है काफ़ी, क्योंकि ठंडक लग रही थी बहुत ज़्यादा। चलते हैं थोड़ा नीचे, अभी कुछ खाया नहीं है सुबह से। आज जो है लगभग ढाई बजने के आसपास, मतलब दो तीस का समय हो रहा होगा, क्योंकि मैं दो बजे ऊपर आई थी और लगभग लगभग आधा घंटा तो हो गया।
चलते हैं, कुछ खाएंगे थोड़ा सा। और बनाया था मैंने रोटी सब्जी बनाया था सुबह लंच बॉक्स में देने के लिए, दे दिया था, वही रखा हुआ है। और अभी थोड़ा सा खाएंगे, फिर शाम को मंदिर जाना है, अंश को ट्यूशन भी है, उसको छोड़ के आऊँगी। और उसके एग्ज़ाम्स आने वाले हैं तो बहुत ज़्यादा जो है इसमें पढ़ाई का लोड हो रखा है। और बच्चों का पता ही है कि जब तक पीछे पीछे ना लगो तो बच्चे नहीं सुनते हैं।
और फिर नीचे आने के बाद मैंने कुछ शूट किया नहीं, मन ही नहीं किया, खाना खाया, बस थोड़ा सा लेट गए और उसके बाद फिर कुछ मतलब शूट ही नहीं किया। और ये जो रेसिपी आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ तो ये संडे को बनी थी। तो संडे को जो है मैंने बनाया था गोभी का पराठा। और ये सब जो पराठे वगैरह होते हैं ये ना मतलब गरम-गरम ही खाने में अच्छे लगते हैं। तो सुबह सुबह तो हो नहीं पाता, वैसे एक दिन मैंने बनाया था सुबह, लेकिन वो फिर ठंडा हो गया ना ऑफिस में, तो वो अच्छा नहीं लगा खाने में। तो आज जो है मतलब संडे था तो मैंने सोचा चलो फिर पराठा बना देते हैं, गरम-गरम खा लेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने दो छोटे-छोटे फूल गोभी के थे वो ले लिया है, उसको मैंने अच्छे से धो लिया। फिर इस तरीके से ना छोटे-छोटे मतलब उसके फूल निकाल लिए थे। फिर जो है इसको इस तरीके से हम कद्दूकस कर लेंगे। तो बहुत बारीक वाले से मैं नहीं कर रही हूँ, जो थोड़ा सा मोटे साइड पे आता है उसी से कर रही हूँ। और आप चाहें तो थोड़ा सा दरदरा मिक्सी में पीस भी सकते हैं, जैसे आपको जल्दी है, अगर इतना टाइम नहीं है कि आप कद्दूकस करें तो आप थोड़ा सा इसको जो है पीस भी सकते हैं। मैंने कई बार पीस कर भी बनाया है, वो भी अच्छा बनता है। लेकिन आज टाइम था तो मैंने सोचा चलो ग्रेट करके ही रख देते हैं, थोड़ी देर रखा रहेगा। और इससे थोड़े से मोटे-मोटे से चंक्स निकलते हैं, जब आप पीसो तो थोड़ा सा ज़्यादा बारीक हो जाता है। तो यहाँ पर पूरी जो गोभी है उसको मैंने अच्छे से कद्दूकस करके और एक जगह कर लिया है। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला है और बस अच्छे से मिक्स करके इसको रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए। तो अभी जो है यहाँ पे सुबह का टाइम हो रहा था करीब, मतलब जैसे सारा काम तो ख़त्म हो गया था, लेकिन जो है नहाया नहीं था, तो उससे पहले मैंने ये सारी चीज़ें करके रख दी थी कि ये जब तक मतलब नहा के आएंगे तब तक ये सब कुछ जो है अपना पानी छोड़ देगा, उसके बाद फटाफट से गरम-गरम बनाएंगे और जो है सब लोग खा लेंगे। तो साथ के साथ मैं आटा भी लगा के रख रही हूँ। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने गेहूँ का आटा लिया है और इसके अंदर थोड़ा सा मैंने जो है मक्के का आटा डाला है, बिल्कुल मतलब बहुत कम मात्रा में डाला है कि थोड़ा सा हो जाए। आप चाहें तो इसके अंदर ऑयल वगैरह मिक्स कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल इसको जो है हम अच्छी तरीके से मतलब गूँथ के तैयार कर लेंगे। और जो हम पराठे के लिए आटा बनाते हैं ना, जैसे जो फिलिंग वाला पराठा होता है, कोई भी चीज़ भर के जो बनाते हैं, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा आटा सॉफ्ट लगाना होता है, तभी आपके जो पराठे हैं वो अच्छे बनते हैं। तो आटा लगा करके मैंने एक साइड रख दिया है।
और यहाँ पर ये जो है प्याज, हरी मिर्ची, धनिया और अदरक, इन सभी चीज़ों को मैंने बारीक बारीक काट के रख लिया है। और मिर्ची थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल रही हूँ क्योंकि ये वाली जो मिर्ची है ये बिल्कुल भी तीखी नहीं है। और यहाँ पे जो है लगभग आधा घंटा हो गया है ये सारी तैयारी किए हुए। तो सभी लोगों ने नहा लिया है, तो बस मैं अब फटाफट से गर्मा गर्म पराठे बनाऊँगी। तो सारी तैयारी तो कर रखी है, बस ये फिलिंग मिक्स करना है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले इसमें जो पानी निकला है ढेर सारा, उसको हम निचोड़ के अलग कर देंगे। तो इसके लिए मैंने ये यहाँ पे कपड़ा लिया है, आप चाहें तो मुट्ठी से भी मतलब निकाल सकते हैं, हो जाता है, लेकिन मैं थोड़ा सा जल्दी करना चाह रही हूँ तो इसलिए ये वाला तरीका सबसे बेस्ट रहता है कि आप किसी बढ़िया सूती कपड़े पे इस तरीके से डालिए और बस अच्छे से निचोड़ दीजिए तो ये जल्दी हो जाता है। हाथों से करो तो हाथों में थोड़ा दर्द भी होने लगता है और जो थोड़ा सा टाइम भी लगता है। तो बस इसे मैंने कपड़े के अंदर डाल लिया है और ये बिल्कुल कॉटन का पतला सा कपड़ा है, ये देखिए, और साफ़ सुथरा कपड़ा है। तो बस ऐसे डाल करके इस तरीके से निचोड़ देंगे तो बहुत ही आसानी से जो इसका पानी है वो निकल जाएगा। तो आप चाहें तो मतलब बिना पानी निकाले बना सकते हैं, लेकिन वो ना फिर जैसे आप अगर भर के बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ने लगता है, तो बनते नहीं है पराठे। अगर आप जैसे आटे में गूँथ के बनाते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, आप गूँथ के बना लीजिए, लेकिन अगर भर के बना रहे हैं तो ये वाला जो प्रोसेस है ये ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छे आपके पराठे बन के तैयार होंगे। चाहे आप मूली का बना रहे हैं, गोभी का बना रहे हैं या फिर जो है और किसी चीज़ का। तो यहाँ पे देखिए इतना सारा पानी जो है गोभी के अंदर से निकला है। और ये वाला जो पानी है आप चाहें तो इससे आप आटा लगा सकते हैं, अगर आप इसको फेंकना नहीं चाहते हैं तो आप आटा लगा सकते हैं, लेकिन मैं नहीं यूज़ करती हूँ, मैं इसको हटा दे रही हूँ। तो यहाँ पे ये देखिए इतना हमारा जो मतलब गोभी है ये निकला है और सूखा सूखा सा है, तो ये जो है पराठे में भरने में आसानी रहेगी। इसके बाद जो है इसके अंदर कुछ मसाले डाल देते हैं। मसाले नहीं डालेंगे, बस थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने थोड़ी सी हींग डाली है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं। हल्दी पाउडर इसलिए डाल रहे हैं कि थोड़ा सा इसका कलर जो है निखर के आए। और इसके बाद ये है सौंफ, तो इसको थोड़ा सा हाथों पे रगड़ के डाल दिया, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, खुशबू बहुत अच्छी आती है। थोड़ा सा आमचूर का पाउडर डाल रही हूँ थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए। और इसके बाद जो है इसमें हम ये धनिया, मिर्ची, प्याज, अदरक ये सारी चीज़ें डाल देंगे। तो ये मतलब ये मुझसे जितना बारीक हो सका है उतना मैंने इसको बारीक काटा है। आप चाहें तो जैसे आपके पास अगर चॉपर वगैरह है तो उसके अंदर आप इसको कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें डाल के फिर उसके बाद जो है हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं ये जो पराठा बना रही हूँ ना, इसके अंदर कोई भी मसाला यूज़ नहीं कर रही हूँ। जैसे अगर आपको खाना है, आप लोग जैसे मसाले खाना पसंद करते हैं, गरम मसाला हो गया, धनिया हो गया, लाल मिर्ची हो गया, तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैं जब बनाती हूँ ना तो मैं मतलब मेरे घर में क्या है ना कि जो नेचुरल चीज़ है, जिस चीज़ का आप बना रहे हो उसका टेस्ट ज़्यादा आना चाहिए, ना कि मसाले का। अगर आप मसाला डाल दो तो थोड़ा सा इन सब चीज़ों का जो टेस्ट होता है अपना वो थोड़ा सा दबा देता है उसको, तो इसीलिए मैं ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करती हूँ। बस हमारी जो फीलिंग है वो तैयार है। आप इसको नमक वगैरह टेस्ट कर लीजिए, क्योंकि जो है इसमें मैंने अलग से नमक नहीं डाला है। जो हमने मतलब पानी निकालने के लिए नमक डाला था बस वही नमक है।
तो टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, अगर आप टेस्ट नहीं करेंगे तो कम ज़्यादा हो सकता है। तो इस जगह पे आप थोड़ा सा टेस्ट करके देख लीजिए, उसके बाद अगर कम लगता है तो बढ़ा दीजिए, और अगर बराबर है, वैसे तो बराबर आ ही जाता है, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती अलग से। तो बस ये फिलिंग बिल्कुल तैयार है और अब जो है आटा हमारा लगा रखा ही है, बस गर्मा गर्म बनाएंगे पराठे। तो यहाँ पर जो है रोटी जितना मैंने आटा ले लिया है और इसकी बढ़िया छोटी सी कटोरी बनाएंगे इस तरीके से। और इसके बाद जो है इसके अंदर आप जो है कम से कम तीन चम्मच तक आप इसके अंदर फिलिंग भर सकते हैं। अगर आप जैसे कम वाला खाना अच्छा लगता है तो आप कम कम भरिए, नहीं तो जो है खूब भर भर के बनाइए। बिल्कुल भी पराठे फटते नहीं हैं, बहुत अच्छे पराठे बन के आते हैं। तो यहाँ पे लगभग मैंने दो चम्मच के आसपास भर दिया है और अभी मैंने हाथ से ही भर दिया है अंदाजे से। और इसके बाद जो है बस इसको थोड़ा सा इस तरीके से हम आटा लगा करके और थोड़ा सा बड़ा कर देंगे। और ये वाला प्रोसेस जो है ना, एक बार मैंने पराठा बनाया था तो किसी ने पूछा था कि ये वाला अगर करना नहीं आता तो क्या करें, तो कोई बात नहीं, आप जो है इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से ऐसे चकले पे रख के दबा दीजिए और बहुत ही आसानी से बन जाएगा। ये देखिए, तो जो पराठे का आटा हम थोड़ा सा ढीला लगाते हैं ना, उसकी वजह से ये देखिए हाथों से ही बढ़ जाता है। और कितनी सारी मैंने फिलिंग भरी थी और बिल्कुल भी पराठा जो है फटा नहीं है। और जैसे आपको लगता है ना कि एक साइड से कहीं से फट रहा है तो वहाँ पे थोड़ा सा आटा लगाइए, उसको मतलब चकले की साइड रखिए तो वो इतना ज़्यादा नहीं फटेगा। अगर आप ऊपर की साइड रखेंगे तो उसका मसाला बाहर आने के चांसेस होते हैं। यहाँ पर मैंने तवे पे डाल दिया है और एक साइड जब थोड़ा सा सिक जाएगा तो मैंने फिर से पलट दिया है, वापस से पलट दिया है। और इसके बाद जो इसके ऊपर हम थोड़ा सा लगाएंगे तेल, आप घी भी लगा सकते हैं, लेकिन मतलब जब ये ऐसे पराठे होते हैं ना, दाल के हो गए, गोभी के हो गए, तो ये पराठे ना थोड़ा सा तेल में ही अच्छे लगते हैं, मतलब स्पेशली हमारे घर में। तो ये सरसों का तेल है जो मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ, आप चाहें तो घी लगा सकते हैं। जब आलू का पराठा बनता है तो मैं घी वाला बनाती हूँ, लेकिन जब ये ये सब बनते हैं दाल के और इसके, तो मैं सरसों के तेल में ही लगा के बनाती हूँ। तो बस अच्छी तरीके से इसको जो है हमें अलट पलट करके दबाते हुए सेक लेना है। और ये पराठा हमारा थोड़ा क्रंची सा बनेगा क्योंकि जो है फीलिंग अच्छी खासी मैंने भरी है, तो थोड़ा सा तो इधर उधर हो ही जाएगा। और मैंने प्याज और मिर्ची सारी चीज़ें भी डाली हैं, तो इससे थोड़ा सा होता है ऐसा। अगर जैसे आप थोड़ा कम कम भरेंगे तो आपके पराठे बिल्कुल फूले फूले से बनेंगे। तो ये यहाँ पे हमारा जो पहला पराठा बनकर तैयार हो गया, बढ़िया क्रंची सा और अंदर से बहुत सॉफ्ट रहता है। तो ये दे दिया मैंने खाने के लिए और साथ में मैंने धनिया, टमाटर और मिर्ची की चटनी बनाई है, इसके साथ बहुत अच्छा लगता है। और फिर दूसरा पराठा भी सेक लेते हैं। और जो पराठे होते हैं ना, वो तो गर्मा गर्म ही खाने में मज़ा आता है, तो बस बनते जाएं और खाते जाएं, ऐसे ही अच्छा लगता है। तो मैं बना बना के देती जा रही हूँ, अंश और उसके पापा खा रहे हैं। और गरम गरम तो अच्छा लगता ही है। यहाँ पे जो है दूसरा पराठा, इसको भी अच्छी तरीके से हम अलट पलट के ऐसे तेल लगा करके सेक लेंगे। और थोड़ा जैसे दबा दबा के सेको ना तो बढ़िया सा ऊपर से क्रंच आता है और अंदर से सॉफ्ट रहता है। मतलब पराठे में यही मज़ा होता है। तो बस अच्छे से दोनों साइड से मैंने ये भी सेक लिया है और इसको भी दे देंगे। और इसके बाद ये एक पराठा मैं बहुत ज़्यादा फीलिंग भर के बना रही हूँ, मतलब खूब जो एक होता है ना फुल्ली लोडेड वाला, उस तरह का बना रही हूँ। तो कम से कम यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच फिलिंग जो है वो भर दी है अच्छी तरीके से। और ये बिल्कुल बढ़िया पराठा बनने वाला, अच्छी फीलिंग वाला और फूलेगा भी, आप देखिएगा भी। तो बस इसको इस तरीके से डाल करके और ऐसे अच्छी तरीके से हम अच्छे जो इसका मसाला है वो अंदर कर देंगे और बस लॉक कर देंगे। और मैं ना एक्स्ट्रा जो आटा होता है वो नहीं निकालती हूँ, क्योंकि मैं इस तरीके से बंद करती हूँ कि एक्स्ट्रा होता ही नहीं है। तो बस इसको हाथों से थोड़ा बढ़ा लेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से। और देखिए थोड़ा सा यहाँ फट रहा है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा आटा लगा के पलट देंगे और इसके बाद फिर हम इस तरीके से हाथों से बढ़ाएंगे। तो ये बहुत छोटी-छोटी सी टिप्स एंड ट्रिक्स होती हैं पराठा बनाने की, जैसे नहीं पता होता है ना तो यही बहुत भारी लगता है। मुझे भी नहीं आता था, लेकिन धीरे-धीरे कहते हैं ना सीखते सीखते हर कोई सीख ही जाता है। तो बस ये हमारा बढ़िया पराठा बन के तैयार हो गया है और इसमें ना बहुत ज़्यादा फीलिंग भरी है, आप अभी देखिएगा, मैं लास्ट में दिखाऊंगी आपको। तो इसे भी जो है अलट पलट करके और अच्छे से हम सेक लेंगे। और इतना फीलिंग भरने के बाद भी बढ़िया पराठा ये फूल गया था। तो हमारा जो पराठा है वो तैयार हो गया है और सबने खा लिया है, मैं ही बची हूँ। तो दो पराठे मैंने अपने लिए बनाए हैं। और ये देखिए कितना ज़्यादा इसके अंदर फीलिंग भरी हुई है, मतलब बराबर फैली हुई है, आप खुद ही देख लीजिए। तो मतलब देखने में लगता है कि बहुत ज़्यादा कठिन है, लेकिन इतना भी कठिन नहीं है करना, बस करने की थोड़ी सी हिम्मत जुटानी पड़ती है, उसके बहुत आसान हो जाता है। और आइए आप लोग भी खा लीजिए बढ़िया गर्मा गर्म गोभी के पराठे, और हेल्दी भी रहता है। मतलब गोभी के पराठे अगर आप खाते हो तो एक ये हेल्दी ऑप्शन है। आलू के बनाओ तो थोड़ा सा लगता है कि हाँ भाई वो थोड़ा सा नुकसान करेगा, लेकिन गोभी के पराठे तो नुकसान नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में अगर आपको कुछ भी पसंद आया है, अगर recipe अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और अगर channel पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ में, जिससे आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलेंगी और आप वीडियो पहले देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, एक नई recipe के साथ, एक नए ब्लॉग के साथ, एक नए दिन के साथ। Thank you for watching, bye bye.